दोस्तों, अक्सर जो है हम गार्डनर्स leaf compost और leaf mold के नाम पर धोखा खा जाते हैं। घर में बनाते तो हैं leaf mold और बन जाता है leaf compost. नर्सरी से ख़रीदने जा रहे हैं leaf mold और मिल जाता है leaf compost. ऐसा नहीं है कि leaf compost ख़राब है, ऐसा नहीं, लेकिन हाँ जो चीज़ ख़रीदने जा रहे हैं वो चीज़ मिले तो ज़्यादा ठीक है। एक्चुअली में दोस्तों दोनों में काफ़ी अंतर हो जाता है, जो कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। साथ में leaf mold के बनाने की प्रोसेस भी आपके संग शेयर करेंगे। फ्रेंड्स, मैं हूं विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. जो leaf compost है फ्रेंड्स, ये जो है अक्सर दो तीन महीने में सीज़न के हिसाब से बन के रेडी हो जाती है, लेकिन जब leaf mold बनाते हैं तो उसको बनाने में कम से कम छः महीना, सिक्स मंथ्स दोस्तों लगता है। इसलिए जो नर्सरी में अधिकतर जो है वो दो तीन महीने में देखिए वो लोग जो है leaf compost बना के रेडी कर देते हैं। हाँ, जिस मोल्ड बनाते हैं ऐसा नहीं है, लेकिन leaf compost तो चूँकि जल्दी बन जाती है इसलिए नर्सरी में अक्सर जो है वही मिल जाती है हम लोग को। दूसरा ये भी है कि जैसे कि leaf compost, compost का नाम है तो कंपोस्टिंग के लिए हम लोग को हरा और भूरा दोनों ही तरीके का ऑर्गेनिक वेस्ट चाहिए होता है। जो हरा वेस्ट होता है उसमें बैक्टीरिया की मात्रा काफ़ी रहती है और जो भूरा ऑर्गेनिक वेस्ट रहता है उसमें फंगस रहती है। यानी कि कंपोस्टिंग के प्रोसेस में बैक्टीरिया और फंगस दोनों ही चीज़ें रहती हैं। लेकिन जब हम लोग leaf mold बनाते हैं दोस्तों तो उसमें हम लोग को खाली सूखी पत्तियां चाहिए होती, खाली टहनी वगैरह भी चली जाएगी लेकिन वो सूखी ही चाहिए होती है। वो भूरा ब्राउन वेस्ट है। अब ब्राउन वेस्ट का मतलब क्या है, केवल फंगस रहती है। तो केवल फंगस रहती है, इस चक्कर में उसको बनाने का प्रोसेस दोस्तों थोड़ा स्लो पड़ जाता है। और क्योंकि बैक्टीरिया और फंगस कंपोस्टिंग में दोनों रहते हैं इसलिए वो जल्दी बन जाता है। कई बार जो है हम लोग कंपोस्टिंग करते हैं और हमारी जो हम लोग मिट्टी में लीफ पत्तियों को मिट्टी में मिक्स कर देते हैं, हमारी मिट्टी में भी बैक्टीरिया रहते हैं, तो उससे जो है वो कंपोस्टिंग का प्रोसेस होता है। जबकि leaf mold banane mei किसी भी तरीके की हमें मिट्टी नहीं चाहिए और ना ही हमको जो है खट्टी लस्सी चाहिए, वेस्ट डिकम्पोजर चाहिए और ना ही हमको जो है किसी भी तरीके का ये गुड़ का पानी वगैरह चाहिए, कुछ नहीं। जबकि leaf compost में अगर सब कुछ मिल जाए तो हमारी कंपोस्टिंग और फास्ट हो जाती है। जो हम लोग leaf compost बनाते हैं दोस्तों, ये गर्म खाद रहती है क्योंकि इसमें बैक्टीरिया भी रहते हैं। लेकिन जब हम लोग leaf mold बनाते हैं तो इसमें खाली फंगस रहती है और ये धीमे धीमे बनती है दोस्तों, इसलिए ठंडी खाद रहती है। और ठंडी खाद को आप किसी भी सीज़न में यूज़ करोगे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं रहेगा। और इस ठंडी खाद में आप चाहो तो अपनी कटिंग्स ग्रो कर लो, लेयरिंग से प्लांट पे हम लोग जब लेयरिंग में सॉइल लगाते हैं तो आप इसमें भी लगा सकते हो, सीड जर्मिनेशन के लिए सबके लिए यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन कम, leaf compost जो है आप हर चीज़ में यूज़ नहीं कर सकते हो।
देखिए, अगर आपके यहाँ पर जगह है, खूब सूखी पत्तियाँ आपको मिल जाती हैं, तो leaf mold banane में कोई प्रॉब्लम नहीं है। किसी भी एक कोने में आप इकट्ठा करते रहो, बनाते रहो। तो एक तरीके से सस्ता काम होता है कि आप बना दिया, आपको ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं, बस उलटते पलटते रहिए, बन जाएगा। हम लोग जब प्लांटिंग करते हैं, गार्डनिंग करते हैं, तो एक हमारे प्लांट की ग्रो होने के लिए हमको सभी तरीके के पोषक तत्व चाहिए और वो सभी तरीके के पोषक तत्व हमको जो है कंपोस्ट में मिल जाते हैं। तो इसलिए हमारे ख्याल से जो leaf compost है ये ज़्यादा अच्छा होता है। लेकिन हाँ, ये चीज़ हम बता दें आपको कि ये leaf compost डिकम्पोज भी जल्दी होता है। आज आपने डाला है, पाँच छः महीने बाद वो डिकम्पोज हो जाएगा, फिर आपको ऊपर से डालना पड़ेगा। लेकिन leaf mold जो है इसमें सभी तरीके के पोषक तत्व नहीं है, ये देर से डिकम्पोज होती है। सभी तरीके के पोषक तत्व इसलिए नहीं है क्योंकि आपने केवल इसमें सूखी पत्तियां डाली हैं और जो जो पोषक तत्व उस पत्ती में पाया गया है, न्यूट्रिएंट जो पत्ती में है, वही आपके जो है leaf mold में रहेंगे। लेकिन हाँ, ये धीमे धीमे चलती रहती है। तो जो leaf mold बनाना है इसको दोस्तों आप जो है अलग अलग वैरायटी के सूखे पत्ते इकट्ठा कर लीजिए। सूखा होना बहुत एसेंशियल है, ज़रूरी है। अगर सूखे नहीं है तो आप दो तीन दिन धूप में डाल के अच्छे से सुखा लो और भूरे रंग के होने चाहिए। इसके बाद आप कोई भी बैग ले लो या पॉलीथिन ले लो, कोई भी चीज़ ले लो, उसमें जो है आप जो है सारा अपना सूखा पत्ता वगैरह भर दीजिए। भरने के बाद उसमें आप छोटे-छोटे से होल्स ज़रूर बना देना ताकि हवा का आना जाना बना रहे। हवा आती जाती रहेगी तो उसमें जो फंगस ग्रो होगी वो तेज़ी से मल्टीप्लाई होगी, जो मोल्डिंग का प्रोसेस है और फास्ट हो जाएगा, मोल्ड बनेगा ये। तो उसके लिए आपको एयरेशन की ज़रूरत है कि जिसमें भी बना अच्छी तरीके से पानी डालिएगा, सूखा नहीं रहना चाहिए क्योंकि सूखे में फंगस नहीं ग्रो होगी, उसे पानी चाहिए, नमी चाहिए, तो डालिएगा। इसके बाद किसी भी आप कोने में रख दीजिए इसको, जो है ट्वेंटी से वन मंथ में एक बार खोल करके देख लीजिए क्या कंडीशन है। अगर आपको वो सूखी लगती है तो दोबारा से आप जो है उसमें मॉइस्चर पानी आनी डाल दीजिए और फिर से उसको पैक करके रख दीजिए। इस प्रोसेस को करने में दोस्तों सिक्स मंथ्स लग जाते हैं और आपको जो है आप महीने दो महीने में एक बार खोल करके देख लो, बहुत जल्दी जल्दी भी करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये कि मॉइस्ट बनी रहेगी तो जल्दी प्रोसेस हो जाएगा। और अगर पत्तियां आपकी बड़ी बड़ी हैं तो आप उसको क्रश कर सकते हो, तोड़ भी सकते हो, चूरा चूरा भी कर सकते हो हाथों से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर धीरे धीरे ये अपने आप ही जो वॉल्यूम है, इतने बड़े बड़ा पैकेट्स हैं, ये अपने आप ही कम हो जाते हैं, नीचे बैठने लगती है। बाद में जो वन फोर्थ जितना भी आपका मटेरियल है उतनी बाद में कंपोस्टिंग मिलती है आपकी। तो ये इसमें सिक्स मंथ्स मतलब लग जाते हैं। तो ये जो हम प्रोसेस कर रहे हैं आपके सामने दोस्तों, इसका आपको हम अपडेट देंगे। आज जो है मैंने अपने व्यूअर फ्रेंड की डिमांड पर आपको शो किया है। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो देखिए लाइक के बटन पर हिट करके ज़रूर जाइएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। फिर मिलते हैं आपसे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।